Welcome everyone to Pooja's kitchen. आज हम आपको बनाने बताएंगे बहुत ही टेस्टी Stuffed Capcicum. ये मेरी बहुत ही फेवरेट रेसिपी है। बचपन में मम्मा टिफ़िन में बना के देती थी हमें। तो इसके लिए हमने ले लेने हैं छः से सात आलू। तो ध्यान रहे कि आलू मीठे ना हो। उसके बाद हम इनको बॉईल कर लेंगे। तीन चार सीटी जो है वो कुकर में लगवा लेंगे ताकि अच्छे से जो आलू हैं वो पक जाएं। तो Capcicum हमारे किचन गार्डन में लगी थी, इसीलिए बहुत ही फ्रेश थी, तो मैंने सोचा आपको आज यही रेसिपी बताई जाए। तो हमने कुकर रख दिया है गैस पे। अब हम जो Capcicum है उसको काट लेते हैं। तो इसको हमने अच्छे से धो लेना है Capcicum को और फिर हमने इसको ऊपर से काटना है जो इसका स्टेम है, लेकिन वो फेंकनी नहीं है क्योंकि इसको फिल करना है तो फिर उसी से बंद करना है। तो हम देखिए बड़े ध्यान से इसको ऊपर से गोल काटना है और फिर इसके सीड्स बीच में से निकाल देने हैं, क्योंकि सीड्स से जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं आता। तो सीड्स इसके निकाल लीजिए और फिर जो कैप है उसको ऐसे ही बंद करके रख दीजिए। तो ऐसे हमने सारी Capcicum जो है वो काट लेनी है एक एक करके और उसी की कैप जो है उसके ऊपर लगा के रख देना है। जब हम फिल करें तो जो कैप है अगर हम निकाल के रख देंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कौन सी Capcicum का कौन सा है, तो साथ में ही हमने वो रख भी देना है। तो कुकर में विसल आनी शुरू हो गई है। हमने तीन से चार जो विसल है वो लगवा लेनी है आलू को, ताकि अच्छे से पक जाए आलू। तो पोटैटोज़ में तीन से चार सीटी आ चुकी है। अब हम इसको खोल के देख लेते हैं कि क्या जो पोटैटोज़ हैं वो पक गए हैं अच्छे से। तो देखिए पक गए हैं एकदम अच्छे से। अब हम इसका पानी जो है वो ड्रेन कर देंगे और आलू ठंडे होने के लिए रख देंगे। जब आलू ठंडे हो जाएं तो हम इनके छिलके निकाल लेंगे और फिर इनको हम ग्रेट कर लेंगे छीलने के बाद ग्रेटर से, ताकि अच्छा सा जो है हमारी फिलिंग जो है पोटैटोज़ की बन जाए, उसमें कोई भी गुठलियाँ ना हो। अगर मैश करेंगे तो आ, कई बार कुछ मोटे पीसेस भी बीच में रह सकते हैं, तो ग्रेट करके आ, एकदम ठीक बन जाएगा। तो देखिए आलू अभी भी गर्म है एकदम, इससे अभी भी धुआं निकल रहा है। तो आप इसको पील करने से पहले ठंडे कर लीजिए। मैं लंच बनाने में लेट हो गई हूँ तो फिर मैं जल्दी जल्दी गर्म ही छील रही हूँ। आप ऐसा ना कीजिएगा, इनको ठंडा कर लीजिएगा।
तो लीजिए पोटैटोज़ सारे जो हैं इनके पील्स छिलके हमने निकाल दिए हैं। अब हम इनको ग्रेट कर लेंगे। तो आलू अभी भी बहुत ज़्यादा गर्म है, देखिए कैसे धुआँ निकल रहा है इसमें से। अब आलू सारे ग्रेट हो गए तो हमने ले लेनी है कढ़ाई। तो मैं ये इंटेंशनली जो आलू हैं ये आयरन की कढ़ाई में बना रही हूँ क्योंकि हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो हमें यही बर्तन यूज़ करने चाहिए ज़्यादा। तो अब हम इसमें डाल लेंगे रिफाइंड ऑयल। अगर आप रिफाइंड नहीं खाते तो आप सरसों ऑयल भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। तो ज़ीरा जब अच्छी सी खुशबू आने लग पड़े ज़ीरा से, वो पक जाए तो हमने डाल दिया है इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच, मेथी powder one fourth teaspoon, red chilli powder. और अब हमने पोटैटोज़ हमने ग्रेट किए थे वो कढ़ाई में डाल देने हैं और फिर हमने इसको सिम पे थोड़ी देर पकाना है जब तक अच्छे से जो आलू हैं वो भुन जाएं। अब हमने इसमें डालना है नमक, स्वाद अनुसार आप नमक डाल लीजिए इसमें और अच्छे से आलूओं में मिक्स कर दीजिए। तो देखिए हमारे आलू जो हैं वो अच्छे से पक गए हैं। अब हम इनको ठंडा करने एक प्लेट में रख देंगे ताकि जब हम फिल करें इसको Capcicum में तो ये अच्छे से ठंडे हो गए हों। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, जिससे टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा इस फिलिंग का। तो एक चम्मच हमने गरम मसाला डाल देना है और फिर अच्छे से इसको भी मिक्स कर देना है आलू के मिक्सचर में और इनको एक एक करके हमने Capcicum में फिल करते जाना है और इसकी ऊपर से जो स्टेम है वो वापस लगा देनी है ताकि जब हम फ्राई करें तो आलू जो हैं वो बाहर ना आए।
अब हमने जिस कढ़ाई में आलू जो हैं वो फ्राई करे थे उसी में हम डाल देंगे एक टेबलस्पून ऑयल, रिफाइंड ऑयल और एक गर्म होने पर एक एक करके जो Capcicum है उसको ध्यान से रख देंगे हम कढ़ाई में, ताकि ये खुले नहीं, ऐसे ना हो कि फ्राई करते टाइम आलू जो हैं वो बाहर निकल जाएँ। तो हमने इसको ध्यान से रखना है ऐसे और फिर हमने इनको ढक के थोड़ी देर पकाना है ताकि अच्छे से ये पक जाएँ और हमने इसको सिम पर ही पकाना है ताकि जो Capcicum है वो भी अच्छे से पक जाए। तो लीजिए हमने ढक दिया है अब इनको और फिर हम थोड़ी देर बाद इनको हिलाकर देखेंगे। तो देखिए थोड़े थोड़े पक गए हैं, हमने हल्के हल्के से पलट भी दिया है इनको, तो ब्राउन हो गए हैं ये ऐसे। और अभी ये और पकेंगे तो कम से कम पच्चीस तीस मिनट लगेंगे इनको पकने के लिए। चारों तरफ से एकदम गोल्डन ब्राउन करना है हमने और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है Capcicum की जब ये पक रहे हैं तो। तो फिर से हमने इसको ढक के पका देना है। तो लीजिए हमारी जो Capcicum है देखिए एकदम तैयार हो गई है, कितनी अच्छी लग रही है और खुशबू इसकी और भी अच्छी है। आप ज़रूर इसको एक बार ट्राई करें और चपाती के साथ इसको सर्व करें, बच्चों के टिफ़िन में डालें, बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करें।